नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे नियोजित शिक्षकों के बारे में। नियोजित शिक्षक और सरकार के बीच में आए दिन अपनी मांगों को लेकर मुखर होते देखे जाते हैं। ऐसे में एक बार फिर से नियोजित शिक्षकों ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बता दें कि नियोजित शिक्षकों ने एक बार फिर से मैट्रिक और इंटर परीक्षा से पहले कार्य बहिष्कार करने का ऐलान कर दिया है, जिसमें नीतीश सरकार की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही है। बता दें कि शिक्षकों का कहना है कि वेतन की राशि ना मिली और ना ही एरियल का भुगतान हुआ। इस मांगों को लेकर बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षक संघ ने जिलाध्यक्षों के साथ एक बैठक की है। नियोजित शिक्षकों की तरफ से की गई इस बैठक में बोलते हुए प्रदेश अध्यक्ष आनंद कौशल ने यह फैसला लिया है कि जनवरी तक अगर शिक्षकों को एरियल और वेतन में वृद्धि की राशि नहीं मिलेगी तो वे प्रदेश भर में साढ़े तीन लाख प्रारंभिक स्कूल के शिक्षक एक फरवरी से आयोजित इंटर और सत्रह फरवरी से आयोजित मैट्रिक की परीक्षा का बहिष्कार करेंगे। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के आदेश की माने 15 प्रतिशत बढ़े हुए वेतन का भुगतान 1 अप्रैल 2021 के प्रभाव से होगा। बताया गया है कि 1 अप्रैल 2021 के प्रभाव से शिक्षकों के मूल वेतन में 15 प्रतिशत की वृद्धि होगी। इसमें पंचायती राज और नगर निकायों के विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों एवं पुस्तकालयाध्यक्षों के लिए बावन सौ से बीस हजार दो सौ के वेतनमान के साथ ग्रेड पे क्रमशः दो हजार, चौबीस सौ और अट्ठाईस सौ में लागू है। इधर शिक्षकों की तरफ से यह भी कहा गया है कि बिहार सरकार ने जो वेतन वृद्धि के लिए 15 प्रतिशत कैलकुलेटर निर्धारित किया है उसमें भी झमेला है। आदेश में कहा गया है कि वेतन संरचना निर्धारित करने के लिए ऑनलाइन कैलकुलेटर अब तक तैयार नहीं हुआ है। कैलकुलेटर तैयार होने के बाद वेतन संरचना निर्धारित की जाएगी और वेतन वृद्धि का लाभ दिया जाएगा। टीटीएसटीटी उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ गोप गुट बिहार के प्रदेश अध्यक्ष मार्कंडेय पाठक ने कहा कि साल भर के बाद पंद्रह फीसदी मूल वेतन बढ़ोतरी का इम्प्लीमेंट लेटर जारी हुआ, लेकिन इसमें सीधे सीधे देने के बजाय इतना उलझा दिया गया है कि इसे सुलझाते सुलझाते बरसों लग जाएंगे। मतलब कि डंडी मारने लंगी मारने की कोई कसर नहीं छोड़ी गई है। यह भी कहा गया है कि शिक्षा विभाग ने जारी अधिसूचना के अनुसार ऑनलाइन कैलकुलेटर तैयार होते ही शिक्षकों के वेतन निर्धारित कर दिया जाएगा। 1 अप्रैल 2021 से शिक्षकों के वेतन बढ़ोतरी का लाभ मिलेगा, जो कि जून 2017 में निर्धारित पे मैट्रिक्स में प्राप्त मूल वेतन के एक दशमलव एक पाँच गुना इसके निर्धारित की जाएगी। नियोजित शिक्षकों की माने तो इससे पहले भी शिक्षकों के ट्रांसफर के नाम पर दो साल के सिर्फ टाल मटोल किया जा रहा है और सॉफ्टवेयर तैयार करने का बहाना बनाया जा रहा है। ऐसे में कार्य बहिष्कार के अलावा अब शिक्षकों के पास कोई रास्ता नहीं है। शिक्षकों ने सरकार को जनवरी तक मांगे पूरी करने की मोहलत दी है। एक तरह से कह लें कि अब जो है शिक्षक जो है सरकार के ऊपर जो है हमलावर दिख रहे हैं और साफ तौर पे कहा है कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में जो उनकी ड्यूटी लगती थी परीक्षा के दौरान, उसमें जो है उन्होंने कार्य बहिष्कार करने की बात कही है। साफ साफ है कि उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि वेतन वृद्धि जो है उनका नहीं हो पा रहा है और उनका जो बकाया एरियल है उसमें भी जो है अभी तक उसमें उनका जो एरियल बचा हुआ है वो शिक्षकों तक नहीं पहुंचा है। ऐसे में जो है वो कार्य बहिष्कार करने की बात कर रहे हैं। बिहार और बिहार से जुड़े हुए और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।